हेलो फ्रेंड्स, तो आज हम बनाएंगे बिल्कुल नए तरीके की दो टेस्टी मज़ेदार मिठाई। और इस मिठाई को भी बनाना बहुत आसान है, खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। एक बार इस मिठाई को मेरी तरीके से ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत पसंद आएगी, क्योंकि ये मिठाई टेस्टी होने के साथ साथ बहुत ज़्यादा हेल्दी भी है और ये मिठाई कम चीज़ों के साथ बन के तैयार हो जाती है। अगर आपको मिठाई की recipe अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलिएगा। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। इस मिठाई को बनाने के लिए यहाँ पर आपको आधा कप सूजी लेना है और इसे एक ग्राइंडिंग जार में डाल करके अच्छे से ग्राइंड कर लेना है और इसका एकदम बारीक सा पाउडर बना के आपको तैयार कर लेना है। तो देखिए यहाँ पर हमने सूजी को अच्छे से पीस लिया। देखिए कुछ इस तरीके से ये पाउडर फॉर्म में आ चुका है, देख सकते हैं। तो बिल्कुल ऐसे यहाँ पर आपको सूजी को तैयार करना है और इधर इसको साइड में रखेंगे। और इधर मैंने यहाँ पर आधा कप नारियल का बुरादा ले ली, यानी कि डेसिकेटेड कोकोनट, और इनका इस्तेमाल हम इसी मिठाई में करने वाले हैं। तो इसके लिए आपको ये देखिए आधा कप यहाँ पे डेसिकेटेड कोकोनट लेना है और इसे एक ग्राइंडिंग जार में डालना है। और बस इसे डालने के बाद इसमें अब हम ऐड करेंगे यहाँ पर एक कप फुल क्रीम दूध ऐड करेंगे और इसे भी एक इसी जार में डाल देंगे और अच्छे से इसे ब्लेंड कर लेंगे। तो यहाँ पर हमने दूध को डाल दिया है। अब बस अच्छे से इसे बढ़िया सा ब्लेंड कर लेना है। और ये देखिए यहाँ पर हमने अच्छे से इसे ब्लेंड कर लिया। आप देख सकते हैं कितना बढ़िया लग रहा है, एकदम यहाँ पर क्रीमी क्रीमी सा दूध लग रहा है। तो चलिए यहाँ पर गैस पे मैंने कढ़ाई रखी, इसमें दो चम्मच घी डाल देंगे और घी को अच्छे से मेल्ट करेंगे। ये देखिए तो घी अच्छे से मेल्ट हो चुका है। अब हम इसमें ये सूजी ऐड कर देंगे जिसे मैंने पीस के तैयार किया था। बस सूजी डालने के बाद इसे अच्छे से भूनना है। गैस का जो फ्लेम है आप बिल्कुल लो रखिएगा, लो फ्लेम पे भूनना है क्योंकि इसका जो कलर है वो मुझे चेंज नहीं करना है। और बस इसे इतना आपको भूनना है ताकि इसका जो कच्चापन सूजी का वो चला जाए। और देखिए यहाँ पर हमने सूजी को बढ़िया सा भून लिया है, देख सकते हैं। बस इस तरीके से सूजी भूनना चाहिए। तो बस अब ये रेडी है। अब मैं इसमें ऐड करूँगी यहाँ पर आधा कप चीनी। आप मिठास के लिए अपने हिसाब से चीनी ऐड कर सकते हैं। बस देखिए चीनी डालने के बाद अच्छे से मिक्स करना है। और देखिए चीनी हल्की से मेल्ट भी हो चुकी है। अब इसमें ऐड करेंगे यहाँ पर ये दूध। ये देखिए बस दूध डालने के बाद अच्छे से मिक्स करना है। तो जब दूध इसमें डालिए तो गैस का जो फ्लेम है बिल्कुल लो रखिएगा और लो फ्लेम पर इसे आपको अच्छे से कुक करना है जब तक ये इकट्ठा डो फॉर्म में ना आ जाए। ये देखिए कुछ इस तरीके से। और देख सकते हैं ये बिल्कुल ऐसे क्रीमी बिल्कुल मावे के टेक्सचर में आ चुका है। और देखिए इसके छोटे से बॉल्स भी बन रहे हैं, यानी कि ये बिल्कुल परफेक्ट है। तो चलिए इसे एक, एक बाउल में एक निकाल लेते हैं और इसे थोड़ा सा ठंडा कर लेते हैं। देखिए मैंने एक बाउल में निकाल लिया है और इसे मैंने थोड़ी देर ठंडा होने के लिए रख दिया था। चलिए अब हम इसे बनाते हैं मिठाई। तो बस ऐसे थोड़ा थोड़ा सा पोर्शन लेना है और ये देखिए ऐसे।
आप इसको गोल बिल्कुल लड्डू जैसा शेप में आप इसे बना सकते हैं या फिर ऐसे छोटे छोटे पेड़े भी बना सकते हैं। तो मैं बना रही हूँ इसके पेड़े जो देखने में बहुत ही ज़्यादा सुंदर लगेंगे। ये देखिए कुछ इस तरीके से। तो देखिए पेड़ा देखने में कितना बढ़िया लग रहा है और देख के बिल्कुल नहीं पता चल रहा है कि ये पेड़ा सूजी से बना, बिल्कुल मावे जैसा लुक और टेक्सचर भी बिल्कुल मावे जैसा ही है। तो देखिए मैंने इसके ऊपर थोड़ा सा डेसिकेटेड कोकोनट लगा दिया ताकि देखने में बढ़िया लगे और एक पिस्ता छोटा सा कट करके लगा दिया है। और बस इसी तरीके से हम यहाँ पर बाकी पेड़े को ऐसे बना के तैयार कर लेंगे। और दे देखिए कितना परफेक्ट शेप आ रहा है। और बस ऐसे बनाने के बाद इसे बीच में हल्का सा प्रेस कीजिएगा और बस ऐसे यहाँ पर इसे नारियल से कोट कर लेंगे। ये देखिए, और बस इसके बाद यहाँ पर मैं यहाँ पर थोड़े से कलरफुल स्प्रिंकल डाल रही हूँ। आप यहाँ पर पिस्ता या फिर कुछ जो आपको अच्छा लगे डेकोरेशन करने में आप वो कर सकते हैं। देखिए कितना बढ़िया लग रहा है। इसी तरीके से हम यहाँ पर और भी पेड़े इसके बना के तैयार कर लेते हैं। देखिए यहाँ पे हमारे जो पेड़े हैं वो बन कर के तैयार हो गए हैं और देखने में कितना ज़्यादा बढ़िया लग रहा है और सच माने खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी है। तो एक बार आप इसे मेरे मेरे तरीके से ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत पसंद आएगा, खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। तो चलिए फ्रेंड आप बनाते हैं अपनी नेक्स्ट recipe जो कि इससे भी ज़्यादा टेस्टी है। तो इस नए recipe को हम बनाएंगे यहाँ पर चने की दाल से, जिसके लिए आपको एक कप भीगी हुई चने की दाल लेनी है। ये देखिए चने की दाल कुछ इस तरीके से सॉफ्ट होनी चाहिए। तो सबसे पहले हम यहाँ पर चने की दाल को अच्छे से पीस के तैयार करेंगे। तो याद रखिएगा चने की दाल में बिल्कुल पानी ना हो, इसे हल्का से ड्राई कर लीजिए, किसी कपड़े से सुखा लीजिए। और बस इसके बाद चने की दाल को डाल करके अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। ये देखिए, और दाल को यहाँ पर थोड़ा सा दरदरा फॉर्म में पीसिएगा। ये देखिए, तो देखिए यहाँ पर हमने दाल को अच्छे से पीस के तैयार कर लिया। अब क्या करेंगे, इसमें आपको कुछ भी डालने की ज़रूरत नहीं, ना हल्दी पाउडर, बस आपको इसे अच्छे से स्पून से बढ़िया सा फेंट लेना है ताकि बैटर बहुत ही फ्लफी हो जाए चने की दाल का। ये तैयार है। अब यहाँ पे गर्मा गर्म तेल में इसे अच्छे से फ्राई करेंगे। छोटे छोटे ऐसे जैसे पकौड़ी आप बनाते बिल्कुल वैसे ही आपको इसे बनाना, कोई शेप नहीं बनाना है, ऐसे हाथ से लीजिए इसमें डाल दीजिए। देखिए ऑयल में बस ऐसे आप इसे हल्का सा फ्राई कर लीजिए। गैस इसको ज़्यादा आपको कलर चेंज नहीं करना है। गैस का फ्लेम आप लो टू मीडियम कीजिएगा और इसे बढ़िया सा पका लीजिएगा ताकि अंदर तक अच्छे से पक जाए। और देखिए ये बढ़िया सा पक चुका है, बढ़िया फ्राई हो चुका है। तो चलिए इसे निकाल लेते हैं। और देखिए यहाँ पर हमने इसे फ्राई करके तैयार कर लिया। अब इसके क्या करेंगे, इसके छोटे छोटे से ऐसे पीसेस कर लेंगे। ये देखिए ऐसे, ताकि इसे जब बढ़िया से ग्राइंड करें तो बहुत अच्छे से ग्राइंड हो जाए। तो अब हम इसे एक ग्राइंडिंग जार में डाल देंगे और बढ़िया से इसे ग्राइंड करेंगे। और इसे आपको एक बार लगातार इसे ग्राइंड, इसे चलाना बिल्कुल नहीं, इसे आपको पल्स मोड पे पीसना है, यानी कि ऑन ऑफ ऑन ऑफ करके। और बस इस तरीके से ये दरदरा फॉर्म में पीस के तैयार हो जाएगा। ये देखिए जैसे motichur ke laddu बनाते हैं, बिल्कुल ही इसका जो टेक्सचर है वो बिल्कुल motichur ke laddu के जैसा ही है। ये देखिए जैसे एकदम बारीक वाली बूंदी आती, बिल्कुल ये वैसा ही दिख रहा, छूने पे भी बिल्कुल ऐसे दानेदार है। तो चलिए अब अब यहाँ पर कढ़ाई में एक कप यहाँ पर चीनी डालते हैं और आधा कप इसमें पानी ऐड कर देते हैं और अच्छे से मिक्स करेंगे जब तक चीनी मेल्ट ना हो जाए। चीनी मेल्ट हो चुकी, थोड़ा सा येलो फूड कलर और यहाँ पर थोड़ा सा डालेंगे ये ऑरेंज फूड कलर डाल के अच्छे से मिक्स करेंगे। आप देख सकते हैं कितना परफेक्ट कलर आ चुका है। तो ऐसे दो मिक्स करके कलर डालिए तो बहुत अच्छा लगेगा। मैंने यहाँ पर थोड़ी सी इलायची का पाउडर डाल दिया है और अच्छे से मैंने मिक्स कर लिया। ये देखिए आप देख सकते हैं चाशनी कैसी बनी है, इसकी हल्की सी चिपचिपी टाइप में, यानी ये देखिए कोई तार वगैरह नहीं बनाना, आप फिंगर से छूएँगे तो बिल्कुल हल्की सी चिपचिपी होगी, ऐसे समझ जाएगा। अब यहाँ पर इसको डाल देंगे और बस डालने के बाद अच्छे से इसको मिक्स कर लेना। आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा रसीला ये दिख रहा है। और बस इसे ढक करके गैस का फ्लेम बिल्कुल लो करके हम इसे छोड़ देंगे दो तीन मिनट के लिए। तो मैंने यहाँ पर इसे पाँच मिनट के लिए छोड़ दिया था और देखिए कितनी बढ़िया से फूल चुकी है और गैस को ऑफ़ कर दिया है हमने। और देखिए एकदम खिला खिला दानेदार फॉर्म में ये हमारे motichur ke laddu तैयार हो चुके हैं इसका मिक्सचर। और मैंने इसमें थोड़े से मेलन सीड डाल दिए और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और इसमें यहाँ पर थोड़ा सा घी डाल देंगे इसकी शाइनिंग के लिए और बस अच्छे से इनको मिक्स करेंगे। ये देखिए एकदम खिला खिला ये हमारा मोतीचूर का लड्डू बनके तैयार होगा। ये देखिए आप देख सकते हैं इसका जो टेक्सचर है कितना अच्छा दानेदार फॉर्म में दिख रहा है। तो बस बिल्कुल ऐसे इसका लड्डू बना के तैयार कर लेंगे। तो जब कभी आपको मोतीचूर का लड्डू खाने का मन हो और घर में बेसन ना हो तो आप ये चने की दाल से ये टेस्टी सा मोतीचूर का लड्डू बना के खा सकते हैं। बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है और टेस्टी होने के साथ साथ बहुत ज़्यादा हेल्दी भी है। तो एक बार आप ये टेस्टी से motichur ke laddu को बना के ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत पसंद आने वाला। खाने में इसका जो टेस्ट है बिल्कुल motichur ke laddu के जैसा ही लगेगा। आप यहाँ पे लड्डू का टेक्सचर देख सकते हैं कितना ज़्यादा दानेदार फॉर्म में बिल्कुल motichur laddu के जैसे ही। तो फ्रेंड आज के इस वीडियो में आपको मिठाई की कौन सी recipe सबसे ज़्यादा अच्छी लगी प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। recipe अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलिएगा और इस मिठाई को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड फिर मिलते हैं एक और नई recipe के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।